नमस्कार तिंग टैंक देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ परेणा शर्मा दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे भारत के इतिहास के बारे में एक ऐसी गलती के बारे में जो 75 साल पहले हो गई थी जिसे सुधारा जा सकता था आज़ादी के समय जिसे जवालाल और सो कॉल्ड कॉंग्रिस पार्टी जो कहती है कि इस देश के आज़ादी में इस देश के भविश्य में देश के बरतमान में किवल कॉंग्रिस पार्टी ही कॉंग्रिस पार्टी है तो वो गलती कॉंग्रिस पार्टी ने क्यों नहीं सुधारी और आज जब भाजपा सरका इस गलती को सुधार रही है तो क्यों इसे कायरता का नाम दिया जा रहा है क्यों ये कहा जा रहा है कि इंडिया का नाम भारत रख रहे हैं तो इसके पीछे महागडबंदन इंडिया वजह है इन्हीं मुद्व पराद चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे किस तरीके से एक बहुत बड़ी गलती जो 55 साल पहले हुई जिस गलती को जिस अंग्रेजों के बोज को आज भी हम कंधे तलो कंधे अपने कंधों तले लादे जा रहे हैं ढोते जा रहे हैं जिससे आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी सुधार रहे हैं लेकिन इस से कई नेताओं को बह पद जाता परिशानी हो रहे है आज बात करेंगे और नेताओं के बाड़े में आज पड़ंगे भारत के बारे में अखिरकार कैसे भारत का नाम पढ़ा और कैसे भारत को बदल कर इंडिया रख दिया गया इन तमाम मुद्व पर चर्चा करेंगे आज की इस वीडियो में तो वीडियो को अंतक जरूर देखना है बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है दोस्तों मेरा नाम प्रेणा है नाम सुनने में बहुत अच्छा है लेकिन कई लोग मेरी नानी दादी ऐस उम्र की जो लोग है वो इस नाम को अच्छे से नहीं बोल पाते हैं और जब नहीं बोल पाते हैं तो मुझे बड़ा गुस्सा आता है कि मेरा नाम इतना सिंपल है और इसे लिया नहीं जा रहा हूं वहीं दूसरी दरफ मैं आप से पूश्टी हूं कोई आपके नाम को ही ब Love Bank of India ये सारी चीज़े एक ऐसे नाम पर चल रही हैं जो हमारे देश का नाम ही नहीं है अब आप से भी सोश्रे हूंगे कि ये चर्चा को हवा कैसे मिली आखिरकार क्या प्रूफ है कि भारत नाम रखा जा रहा है इंडिया का बदल गर तो आपको बता दे G20 Summit की बैठक हो र पती मुर्मो के नाम के उपर President of भारत लिखा गया है इसी ये हवाई तेज हो गई है कि सप्टेंबर के महीने में 18 से 20 तारीक को जो विशेश सत्र बुलाया गया है उसमें एक खास बिल लाकर समिधान में संशोधन करके इंडिया के नाम को भारत रखा जाएगा लेकिन जैस अपने देश का नाम ही बदलने लग गई है वहीं हमारे दिल्ली के नटवर लाल यानि कि अरविंद के इज्रिवाल जी का कहना है कि यदि कल को हमने अपने गडबंदन का नाम भारत रख दिया तो बीजेपी देश का नाम ही बीजेपी रख देगी यानि कि उनका कहना है कि दर के कारण बीजे पी ये सारी चीजे कर रहे हैं हालाकि ऐसा बिलकुल भी नहीं है दोस्तों इससे पहले खुद महागडबंदर इंडिया के ही कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने अपने राज्यों के नाम बदल चुके हैं बात करें बॉंबे की तो वो मुंबई हो चुका है कल हमारा देश जो हमारी पहचान है उसका नाम क्यों वो नहीं हो सकता जो उसका वास्तविक नाम है हम एक ऐसे देश में रहते हैं जहां पर हमारे भोजन से लेकर हमारे नित्य तक हमारी हर चीज का हमारी औशिद्यों के पीछे एक ज्ञान है और एक विज्ञान है तो कि आप संधर्म के गरंथों में इस बात का जिक्र है कि हमारे देश का नाम भारत था हलाके आपको बता दें जब बहार से तुर्की और इरानी लोगों ने भारत में आगमन शुरू किया तो वह सिंदू घाटी से भारत की अंदर आए जिसे वह हिंदू बोलने लगे और इस हिंदू क हिंदूस्तान बना दिया वहीं बात करें अंग्रेजों की जब अंग्रेजों ने भारत पर कबजा किया तो वह सिंदू घाटी से भारत में एंचर हुए तब उन्हें हिंदूस्तान बोलने में प्राबलम होती थी तो उन्होंने भारत को इंदूस वैली घाटी कर दिया इं माले के दक्षन तक भारत के सीमाई फाली गई है इसी पुराण में ये भी लिखा गया है कि रिशब देव ने जब वनवास लिया तो उन्होंने अपने सबसे बड़े पुत्र भारत को पूरा राजभार स्वाफ दिया और उन्हीं के नाम पर देश का नाम भारत रखा गया औ इसी के साथ साथ सबसे प्रचलित माननयता यह रही है कि दशनट पुत्र और प्रभु से राम के चोटे भाई भारत के नाम पर देश का नाम भारत रखा गया है तो अब ऐसे में इतनी सारी परंपरा इतनी सारी मनताएं हमारे सामने हैं जिन से ये बात हम कह सकते हैं कि भारत का नाम आज से नहीं पड़ा है ये हजारों साल पुराना है वहें एक मानता ये भी है नाट्य शास्त्र में जिन भारत मुनी का जिक्र है उनी के नाम से भारत का नाम रखा गया तो वहें दूसरी तरफ रमायन काल में जब भगवान शीराम वनवास जाते हैं तो भारत जी ने उनके खड़ाओं को सिंगासन पे रखा और बिल्कुल भी अच्च्छ की नाम को कैसे लिकिन अब कुछ लोग की नासमझी की जो एक सजा है वो कियो मिले आप सोचिए हम क्यों ऐसे नाम को अपनाए जो हमारी संस्कृती से नहीं जुड़ा हुआ, हमारे विज्ञान से नहीं जुड़ा हुआ, हमारे विज्ञान से नहीं जुड़ा हुआ, हमारे शास्त्रों से नहीं जुड़ा हुआ, हमारी मानेताओं से संस्कृती से नहीं करें तो उनकी खुश्ची का तुपी चिकाना भी नहीं होगा जिनके ओपर कोई बाउंडेशन भी नहीं है अपनी फिलिंग्स को एक्स्प्रेस करने की दूस्तों आप सोचिए दूसरे देशों में हमारी पहचान आज भारत नहीं बलके इंडिया है और कैंसा और कौन सा ऐसा देश है पूरे विष्व में जो गुलाम बनाने वालों का नाम डू रहा है कौन सा ऐसा देश है जिसके नाम का उसकी संस्कृती से कोई लेना देना ही नहीं है हमारी संगीत और हमारी नित्यकला हमारी खानपान तक की अपनी अलग पहचान हो लेकिन हम इतने सालों से एक उ से घवरा कर बीजेपी नाम बदल रही है उसी कॉंग्रेस के पूर्व सांसद शांता राम नायक 2012 में बिल लाकर इंडिया नाम बदलने की बात कर चुके हैं सबसे पॉपुलर स्पिरिच्वल लीडर सद्गुरू भी इंडिया का नाम बदलकर भारत रखने की बात कर चुक 2014 में योगी अधितिनाथ भी इंडिया नाम को बदलने की बात कर चुके हैं तो ऐसे में ये बात कहना गलत है कि इंडिया नाम आज अचानक से बदला जा रहा है अलाकि इंडिया नाम जो है वो गुलामी का प्रतीक है और यह बदलना चाहिए और यह सच है कई लोग इस कीस को राजनीती से जोड रहे हैं लेकिन ये बात भी सच है कि पिछले बहुत सालों से नरेंद्र मोडी ने अंग्रेजों की बनाई हुई तमाम परंपराव को बदला है राजपत का नाम बदल कर परतावय पत किया गया है राश्टेपती उप राश्टेपती और राश्टेप रखा है ये वाकि गलत है और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कई सारे राज्टेपती नाम बदल कर अल्रेडी रख दिया गया है दूसरे तरीके से बैंगलौर बैंगलूरू हो गया है मदरास शेनाई हो गया है तो क्या राज्टेपती पहचान दलाने के लिए नाम पर दोस्तों यह जो भारत नाम है यह आज का नहीं है इसका इतिहास सदियों पुराना है और जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं वो विरोध करते रह जाएंगे क्योंकि नरेंद्र मोदी के सानेध्य में ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि अंग्रेजों की गुलामी से हमें आज़ादी मिली हो और ये तो वैसे भी आज़ादी का अमरित महुचसब जल रहा है इस खबर पे और नरेंद्र मोदी जी के इस फैसले पर आप अपनी क्या राय रखते हैं हमें कॉमेंट कर क्या वश्य बताईएगा रिपोर्ट अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो कॉमेंट करें शियर करें और हमारे चैनल ठिंक टैंक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले नमस्कार